Hello everyone, मैं हूं Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chemotherapy के जो side effects होते हैं वर्सेस उसके जो benefits होते हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे chemotherapy के जो benefits होते हैं उसके बारे में। सबसे पहले अगर हम chemotherapy के benefits की बात करें तो chemotherapy की वजह से उस पेशेंट में कैंसर का जो ट्यूमर होता है उस ट्यूमर की ग्रोथ स्लो हो जाती है। इसके साथ साथ उस ट्यूमर का जो साइज़ है साइज़ है वो पहले से कम होने लगता है और उस पेशेंट में कैंसर की ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। इसी के साथ साथ जो दूसरा बेनिफिट होता है वो होता है कि उस पेशेंट में कैंसर की वजह से आने वाले जो साइंस और सिम्टम्स होते हैं, जो तकलीफ़ उस पेशेंट को हो रही होती है कैंसर के कैंसर की वजह से, वो तकलीफ़ भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। और इसके बाद अगर हम बेनिफिट की बात करें तो chemotherapy की वजह से जिन पेशेंट में कैंसर की सर्जरी करना मुश्किल होता है उन पेशेंट में कैंसर की सर्जरी करना chemotherapy के कुछ साइकिल्स देने के बाद आसान हो जाता है, कंपेरेटिवली आसान हो जाता है और उस सर्जरी के सक्सेस के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और अगर हम chemotherapy किसी पेशेंट में देते हैं तो उस पेशेंट में chemotherapy देने के बाद उस पेशेंट में फ्यूचर में आगे जा कर के फिर से कैंसर के कैंसर के रिकरेंस होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे chemotherapy के जो side effects होते हैं उनके बारे में। तो सबसे पहली बात तो किसी भी पेशेंट को जब हम कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए chemotherapy देते हैं तो उस पेशेंट में chemotherapy के दौरान काफ़ी ज़्यादा थकावट होती है। उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती है, किसी भी काम को करने में वो वो पेशेंट एनर्जेटिक महसूस नहीं करता, वो काफ़ी ज़्यादा थका हुआ महसूस करता है। इसके साथ साथ उस पेशेंट में हेयर लॉस होना, मतलब कि बाल झड़ना, बाल गिरना, इसके साथ साथ उल्टी होना या फिर उल्टी होने के जैसा सेंसेशन होना, ठीक से पेट साफ ना होना, ठीक से भूख ना लगना। इसके बाद उस पेशेंट में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, मतलब वो पेशेंट एनीमिक हो जाता है। उसके बाद उस पेशेंट में कुछ पेश, कुछ कुछ केसेस में उस पेशेंट में डायरिया के लक्षण भी देखे जाते हैं। इसके बाद उस पेशेंट में बहुत ज़्यादा प्यास लगना, फिर बहुत ज़्यादा वेट में चेंजेस होना, मतलब कि पेशेंट का बॉडी का जो वेट है वो कम हो जाना, ये भी लक्षण उस पेशेंट में chemotherapy की वजह से देखे जाते हैं। chemotherapy के वजह से कुछ कुछ पेशेंट्स में मूड चेंजेस भी देखे जाते हैं, मतलब कि chemotherapy के दौरान उस पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा मूड चेंजेस, मूड स्विंग्स भी होते हैं। इसके बाद कुछ कुछ पेशेंट्स में chemotherapy के वजह से किडनी के प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, खास करके अगर किसी पेशेंट में पहले से ही कुछ किडनी की बीमारी चल रही है और उस पेशेंट में अगर हम chemotherapy देते हैं तो उस पेशेंट में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ सकता है, या फिर किडनी के बीमारी अगर नहीं है तो उसकी शुरुआत होने के, और अगर शुरुआत हो चुकी है तो उस बीमारी के बढ़ने के चांसेस होते हैं। इसी के साथ साथ कुछ पेशेंट्स में पेरिफेरल न्यूरोपैथी के भी लक्षण दिखाई देते हैं, मतलब कि उस पेशेंट के जो उंगलियां, अगर फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो उंगलियां मतलब कि हाथों की उंगलियां या फिर पैरों की उंगलियां, वहाँ पे उस पेशेंट को कोई सेंसेशन महसूस नहीं होता। इसके साथ वहाँ पे मतलब कि पैरों की उंगलियों में और ख़ास करके हाथ के उंगलियों में उस पेशेंट में टिंगलिंग सेंसेशन या फिर आप कह सकते हो चींटियाँ रेंगने जैसा महसूस होता है और वो पेशेंट वहाँ पे ठीक से कोई भी किसी भी तरह का सेंसेशन ठीक से महसूस नहीं कर पाता। तो इसको पेरिफेरल न्यूरोपैथी ऐसे कहते हैं। तो इस तरह से पेरिफेरल न्यूरोपैथी होना और त्वचा के ऊपर और जो नाखून होते हैं उनके ऊपर कुछ एबनॉर्मल चेंजेस दिखाई देना, तो ये कुछ मेन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि chemotherapy के वजह से किसी भी पेशेंट में हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमने शॉर्ट में बात की chemotherapy के फ़ायदों के बारे में और chemotherapy के नुकसान के बारे में। तो अगर इन सबको अगर हम ध्यान में रखें तो सवाल ये उठता है कि chemotherapy अगर इतना सब हो सकता है तो chemotherapy करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। अगर हम कंपेयर करते हैं तो chemotherapy ना करने से ज़्यादा chemotherapy करना कभी भी अच्छा है, क्योंकि अगर हम रिस्क वर्सेस benefits का रेशियो एनालाइज करें तो अगर हम किसी कैंसर के पेशेंट को chemotherapy नहीं देते हैं तो उसके वजह से जो नुकसान होता है वो नुकसान chemotherapy के साइड इफ़ेक्ट्स के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा होता है। इसलिए हमें किसी भी कैंसर के पेशेंट में chemotherapy देनी पड़ती है और मोस्टली आपके जो ऑन्को सर्जन होते हैं वो रिकमेंड करते हैं। तो chemotherapy अलग अलग फॉर्म में दी जाती है। मोस्टली हमारे यहाँ पे इंजेक्टेबल फॉर्म में या मतलब कि आईवी लाइन से दी जाती है और chemotherapy के कुछ कुछ इंजेक्शन्स तो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं, तो और एक ही पैक में उसके दो या तीन या एक से ज़्यादा डोज दिए जा सकते हैं। और इसी के साथ साथ आईवी रूट के अलावा भी कुछ ऐसे मेडिकेशन भी होते हैं chemotherapy के जो कि हम ओरली भी दे सकते हैं। So overall this was about the chemotherapy. और अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो। Thanks for watching this video till then. Thank you very much.